हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए बिहार बोर्ड का ऑफिशियल मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे और आज की इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के चौथे नंबर मॉडल सेट को सॉल्व करेंगे, जिसमें 48 महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो एक भी प्रश्न स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये जो मॉडल पेपर है ये 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि वियना कांग्रेस कब हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है 1815 ईस्वी में, बी ऑप्शन है 1818 ईस्वी में, सी ऑप्शन है 1820 ईस्वी में, डी ऑप्शन है 1848 ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वियना कांग्रेस कब हुआ था। तो वियना कांग्रेस 1815 ईस्वी में हुआ था, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि फ्रैंकफर्ट की संधि पर हस्ताक्षर कब हुई थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, बी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, सी ऑप्शन है अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, डी ऑप्शन है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि फ्रैंकफर्ट की संधि पर हस्ताक्षर कब हुई थी, तो अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था। ए ऑप्शन है जर्मनी में, बी ऑप्शन है इंग्लैंड में, सी ऑप्शन है फ्रांस में, डी ऑप्शन है पोलैंड में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था। तो कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि दास कैपिटल का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये चार नंबर भी कि दास कैपिटल जो पुस्तक है इसका प्रकाशन किस वर्ष हुआ था। ए ऑप्शन है 1848 में, बी ऑप्शन है अठारह में, सी ऑप्शन है अठारह में, डी ऑप्शन है अठारह में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दास कैपिटल का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था, तो अठारह ईस्वी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था। ए ऑप्शन है 1914 में, बी ऑप्शन है 1922 में, सी ऑप्शन है 1929 में, डी ऑप्शन है 1927 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था, यानी किस वर्ष शुरू हुआ था। तो 1929 में ये शुरू हुआ था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर।
छह नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई? ए ऑप्शन है 1923 ईस्वी में, बी ऑप्शन है 1925 ईस्वी में, सी ऑप्शन है 1934 ईस्वी में, डी ऑप्शन है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई थी, तो 1925 ईस्वी में हुई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? ए ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, बी ऑप्शन है व्योमेश चंद्र बनर्जी, सी ऑप्शन है लाला लाजपत राय, डी ऑप्शन है लाला हरदयाल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था, तो अठारह सौ पचासी में हुआ था, तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि सिपाही विद्रोह कब हुआ था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सिपाही विद्रोह कब हुआ था। ए ऑप्शन है 1855 ईस्वी में, बी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, सी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, डी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिपाही विद्रोह कब हुआ था, तो जो सिपाही विद्रोह हुआ था ये अठारह ईस्वी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि वाष्प चलित रेल इंजन का आविष्कार किया था। ए ऑप्शन है अब्राहम डर्वी ने, बी ऑप्शन है जेम्स वाट ने, सी ऑप्शन है जॉर्ज स्टीफेंस ने, डी ऑप्शन है रॉबर्ट फुल्टन ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वाष्प चलित रेल इंजन का आविष्कार किया था तो किसने किया था, तो जेम्स वाट ने किया था, ये आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि मुंबई में प्रथम सूती कपड़ा मिल किस वर्ष स्थापित की गई? ए ऑप्शन है 1850 ईस्वी में, बी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, सी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में, डी ऑप्शन है अठारह ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मुंबई में प्रथम सूती कपड़ा मिल किस वर्ष स्थापित की गई, तो ये अठारह ईस्वी में स्थापित की गई, ये आपको याद रखना है क्योंकि काफी महत्वपूर्ण है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है फरवरी 1917 ईस्वी में, बी ऑप्शन है नवंबर 1917 में, सी ऑप्शन है अप्रैल 1918 में, डी ऑप्शन है दिसंबर 1918 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी, तो जो बोल्शेविक क्रांति हुई थी वो नवंबर 1917 में हुई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर।
बारह नंबर प्रश्न है कि मार्टिन लूथर कौन थे? यहाँ पे आपको बताना है कि जो मार्टिन लूथर थे वो कौन थे? ए ऑप्शन है दार्शनिक, बी ऑप्शन है राजनीतिज्ञ, सी ऑप्शन है धर्म सुधारक, डी ऑप्शन है समाज सुधारक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मार्टिन लूथर कौन थे? तो जो मार्टिन लूथर थे वो कौन थे? तो समाज सुधारक थे, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि हीराकुंड बांध है। यहाँ पे आपको बताना है कि हीराकुंड बांध कहाँ है? ए ऑप्शन है कर्नाटक में, बी ऑप्शन है तमिलनाडु में, सी ऑप्शन है बिहार में, डी ऑप्शन है उड़ीसा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हीराकुंड बांध है ये कहाँ है? तो ये उड़ीसा में है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो हीराकुंड बांध है ये किस नदी पर है? तो महानदी पर है, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि सुंदरवन है। यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन कहाँ है। ए ऑप्शन है कर्नाटक में, बी ऑप्शन है पश्चिम बंगाल में, सी ऑप्शन है केरल में, डी ऑप्शन है महाराष्ट्र में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन कहाँ है। तो सुंदरवन यहाँ पे पश्चिम बंगाल में है, तो ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सुंदरवन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये बाघों के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर, एल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि एल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है। ए ऑप्शन है टीन का, बी ऑप्शन है बॉक्साइट का, सी ऑप्शन है मैग्नीज का, डी ऑप्शन है लौह अयस्क का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है, तो बॉक्साइट का उपयोग होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था। ए ऑप्शन है न्यूयॉर्क में, बी ऑप्शन है पेरिस में, सी ऑप्शन है मास्को में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो ये न्यूयॉर्क में हुआ था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है ये कहाँ है। ए ऑप्शन है गुजरात में, बी ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, सी ऑप्शन है छत्तीसगढ़ में, डी ऑप्शन है महाराष्ट्र में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो तारापुर यहाँ पे परमाणु ऊर्जा केंद्र है ये एशिया का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा केंद्र है, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर।
अठारह नंबर प्रश्न है कि किस राज्य में वनों का, यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में वनों का सबसे अधिक विस्तार है। ए ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, बी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, सी ऑप्शन है कर्नाटक में, डी ऑप्शन है केरल में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में वनों का सबसे अधिक विस्तार है। तो यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश में वनों का सबसे अधिक विस्तार है, ये आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि रेल वर्कशॉप स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है। ए ऑप्शन है जमालपुर में, बी ऑप्शन है मुंगेर में, सी ऑप्शन है भगवानपुर में, डी ऑप्शन है दरभंगा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है, तो ये जमालपुर में स्थित है। ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है। यहाँ पे आपको बताना है कि मेट्रो रेल सेवा कहाँ उपलब्ध है। ए ऑप्शन है धनबाद में, बी ऑप्शन है दिल्ली में, सी ऑप्शन है रायपुर में, डी ऑप्शन है गुवाहाटी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है तो कहाँ है, तो ये दिल्ली में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन रबी फसल है। इसमें से आपको बताना है कि कौन रबी फसल है। ए ऑप्शन है ज्वार, बी ऑप्शन है धान, सी ऑप्शन है गेहूं, डी ऑप्शन है जूट। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन रबी फसल है। तो जो गेहूं होता है वो क्या होता है, रबी फसल होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो धान होता है ये खरीफ फसल होता है, तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि Tata iron and steel company की स्थापना हुई थी। ए ऑप्शन है 1905 ईस्वी में, बी ऑप्शन है 1906 ईस्वी में, सी ऑप्शन है 1907 ईस्वी में, डी ऑप्शन है 1908 ईस्वी में। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी, तो 1907 ईस्वी में हुई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए अगला देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन है। ए ऑप्शन है पटना, बी ऑप्शन है भागलपुर, सी ऑप्शन है हाजीपुर, डी ऑप्शन है दरभंगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन है, तो बिहार का सबसे बड़ा नगर पटना है, जो बिहार की राजधानी भी है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो उसे आप लोग नोटबुक पर लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर।
चौबीस नंबर प्रश्न है कि कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है? ए ऑप्शन है वैशाली में, बी ऑप्शन है बेगूसराय में, सी ऑप्शन है भागलपुर में, डी ऑप्शन है दरभंगा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है, तो ये दरभंगा में स्थित है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 25 नंबर। 25 नंबर प्रश्न है कि 15वीं लोकसभा में महिलाओं की कितनी प्रतिशत भागीदारी है? ए ऑप्शन है दस दशमलव आठ, यहाँ पे दस दशमलव आठ छह प्रतिशत, बी ऑप्शन है बारह दशमलव दो जीरो प्रतिशत, सी ऑप्शन है तेरह प्रतिशत, डी ऑप्शन है चौबीस प्रतिशत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पंद्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की कितनी भागीदारी है, ये आपको बताना है। तो दस दशमलव आठ छह प्रतिशत क्या है, भागीदारी है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 26 नंबर। 26 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश है। इसमें से आपको बताना है कि कौन केंद्र शासित प्रदेश है। ए ऑप्शन है उत्तराखंड, बी ऑप्शन है छत्तीसगढ़, सी ऑप्शन है चंडीगढ़, डी ऑप्शन है केरल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश है। तो जो चंडीगढ़ है ये क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि जो बांग्लादेश है ये कब स्वतंत्र हुआ। ए ऑप्शन है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, बी ऑप्शन है 1970 ईस्वी में, सी ऑप्शन है 1971 ईस्वी में, डी ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ। तो बांग्लादेश 1971 ईस्वी में स्वतंत्र हुआ, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 28 नंबर। 28 नंबर प्रश्न है कि पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है। ए ऑप्शन है महापौर, बी ऑप्शन है नगर प्रधान, सी ऑप्शन है नगर सचिव, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है, तो महापौर कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि बिहार में पंचायती राज व्यवस्था का कार्यकाल है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में पंचायती राज व्यवस्था का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है। ए ऑप्शन है चार वर्षों का, बी ऑप्शन है पांच वर्षों का, सी ऑप्शन है छह वर्षों का, डी ऑप्शन है सात वर्षों का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में पंचायती राज्य व्यवस्था का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो पांच वर्षों का होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न है तीस नंबर।
तीस नंबर प्रश्न है कि जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन हुआ। ए ऑप्शन है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, डी ऑप्शन है 2003 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ, तो 2003 ईस्वी में हुआ, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आप लोग सी को वाले ऑप्शन को टिक मत लगाइएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ था, तो 2003 ईस्वी में हुआ था, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि किसके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ। ए ऑप्शन है मोरारजी देसाई, बी ऑप्शन है कर्पूरी ठाकुर, सी ऑप्शन है जगजीवन राम, डी ऑप्शन है चंद्रशेखर। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इकतीस नंबर के किसके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ, तो मोरारजी देसाई के यहाँ पे नेतृत्व में गठन हुआ, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर जो काफी महत्वपूर्ण है कि सत्रहवीं लोकसभा चुनाव किस वर्ष हुआ। ए ऑप्शन है 2010 में, बी ऑप्शन है 2014 में, सी ऑप्शन है 2015 में, डी ऑप्शन है 2019 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सत्रहवीं लोकसभा चुनाव किस वर्ष हुआ, तो ये 2019 में हुआ, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे। ए ऑप्शन है अंबेडकर, बी ऑप्शन है कांसीराम, सी ऑप्शन है मायावती, डी ऑप्शन है रामविलास पासवान। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बहुजन पार्टी के संस्थापक कौन है, तो कांसीराम है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है। ए ऑप्शन है निर्धनता, बी ऑप्शन है अशिक्षा, सी ऑप्शन है विषमता, डी ऑप्शन है विकास। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है, तो विकास है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है, दल बदल कानून लागू होता है। जो दल बदल कानून है वो किस पे लागू होता है, ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है संसदों एवं विधायकों पर, बी ऑप्शन है उपराष्ट्रपति पर, सी ऑप्शन है राष्ट्रपति पर, डी ऑप्शन है इनमें से सभी पर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दल बदल कानून लागू होता है तो किस पे लागू होता है, तो ये संसदों एवं विधायकों पर लागू होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन बीमारू राज्य है? इसमें से आपको बताना है कि कौन बीमारू राज्य है। ए ऑप्शन है कर्नाटक, बी ऑप्शन है छत्तीसगढ़, सी ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, डी ऑप्शन है बिहार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन बीमारू राज्य है। तो बिहार क्या है? एक बीमारू राज्य है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? ए ऑप्शन है जनेवा में, बी ऑप्शन है पेरिस में, सी ऑप्शन है न्यूयॉर्क में, डी ऑप्शन है वाशिंगटन में। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये सैंतीस नंबर कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो ये जनेवा में है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? ए ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, डी ऑप्शन है उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व व्यापार संगठन यानी W T O world trade organisation की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? ए ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, डी ऑप्शन है उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में पारित हुई, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि बिहार संपन्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार किसमें संपन्न है। ए ऑप्शन है खनिजों में, बी ऑप्शन है उद्योगों में, सी ऑप्शन है कृषि में, डी ऑप्शन है पशुपालन में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार किसमें संपन्न है, तो बिहार कृषि में संपन्न है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये इकतालीस नंबर कि फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई। ए ऑप्शन है अंग्रेजों ने, बी ऑप्शन है पारसियों ने, सी ऑप्शन है मुसलमानों ने, डी ऑप्शन है पंजाबियों ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई, तो ये अंग्रेजों ने अपनाई थी, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर।
बयालीस नंबर प्रश्न है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? ए ऑप्शन है जमीन, बी ऑप्शन है मुद्रा, सी ऑप्शन है खेती के कागज, डी ऑप्शन है मालगुजारी के रसीद। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है। तो मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण मुद्रा है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन है। ए ऑप्शन है Punjab national bank, B option है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सी ऑप्शन है state bank of India, D option है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन है। तो भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये आपको याद रखना है। और इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? ए ऑप्शन है 1965 ईस्वी में, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, सी ऑप्शन है 1975 ईस्वी में, डी ऑप्शन है 1980 ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 45 नंबर। 45 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्था, यहाँ पे बताना है आपको कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्था भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है। ए ऑप्शन है reserve bank of India, B option है state bank of India, C option है सांसद, डी ऑप्शन है राष्ट्रपति। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्था भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ये आपको याद रखना है। और ये प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मानव जनित आपदा नहीं है। इसमें से आपको बताना है कि कौन मानव जनित आपदा नहीं है। ए ऑप्शन है आतंकवाद, बी ऑप्शन है रेल दुर्घटना, सी ऑप्शन है सुनामी, डी ऑप्शन है सांप्रदायिक दंगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन मानव जनित आपदा नहीं है। तो यहाँ पे देखिए जो सुनामी है यह मानव जनित आपदा नहीं है, प्राकृतिक आपदा है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि बाढ़ के समय लोगों को जाना चाहिए। यहाँ पे आपको बताना है कि बाढ़ के समय लोगों को कहाँ जाना चाहिए। ए ऑप्शन है गांव के बाहर, बी ऑप्शन है खेतों में, सी ऑप्शन है उच्च भूमि पर, डी ऑप्शन है कहीं नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बाढ़ के समय लोगों को कहाँ जाना चाहिए, तो उच्च भूमि वाले स्थान पे जाना चाहिए, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 48 नंबर। 48 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित नदियों में से किसे बिहार का शोक कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं। ए ऑप्शन है कोसी नदी को, बी ऑप्शन है गंगा नदी को, सी ऑप्शन है गंडक नदी को, डी ऑप्शन है पुनपुन नदी को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो कोसी नदी है इसे क्या कहते हैं, बिहार का शोक नदी कहते हैं, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये थे हमारे 48 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। इसका पीडीएफ हम क्या करेंगे, अगले दिन 10 बजे से पहले आपको दे देंगे। और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के उसका आप लोग रिवीजन करते रहिए। आइए देखते हैं यहाँ पे होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न देखिए, ये भी काफी महत्वपूर्ण है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी। ए ऑप्शन है राम मनोहर लोहिया ने, बी ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस ने, सी ऑप्शन है लाला लाजपत राय ने, डी ऑप्शन है महात्मा गांधी ने। तो जो भी ऑप्शन आपको इसमें से सही लगे वो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर देंगे। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और जितना भी हम यहाँ पे 48 प्रश्न हम आपको करवाए हैं, इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है तो प्लीज आप लोग उसे क्या कीजिएगा, नोटबुक पे लिख के जरूर उसे याद कर लीजिएगा जो प्रश्न आपको याद नहीं है। और इसका पीडीएफ हम अगले दिन अपने स्टडी ग्रुप पे दे देंगे। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.